हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनाएंगे, वो भी तिरंगे कलर का, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होगा और बनाना बहुत ही आसान होगा। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले हम एक छोटे वाले ग्राइंडिंग जार लेंगे और जार में 3 से 4 लहसुन की कलियां डालेंगे, 2 हरी मिर्च डालेंगे और इसमें हरा धनिया डालेंगे। यहाँ मैंने हरे धनिया का यूज़ किया है, आप चाहे तो पुदीने का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे चटपटा बनाने के लिए हम इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे। आप खट्टा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नींबू का रस डालने से चटनी का बहुत ही चटपटा फ्लेवर आता है। और अब हम ग्राइंडिंग जार लगाकर इसे अच्छे से पीस लेंगे। और ये लीजिए, हमारा ग्रीन चटनी सैंडविच के लिए बिल्कुल तैयार है। और अब हम एक प्लेट लेंगे और इस पे 3 सैंडविच ब्रेड डालेंगे। आप यहाँ मैंने वाइट ब्रेड का यूज़ किया, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। वाइट ब्रेड में कलर बहुत ही अच्छा आता है। और अब हम एक ब्रेड स्लाइस के ऊपर इस तरीके से ग्रीन चटनी को अच्छे से फैला लेंगे या स्प्रेड कर लेंगे। आप चाहे तो बटर लगा करके भी ग्रीन चटनी को लगा सकते हैं, उससे भी इसका फ्लेवर अच्छा आता है। और ये देखिए, यहाँ मैंने ग्रीन चटनी को अच्छे से ब्रेड के ऊपर फैला लिया है। और यहाँ मैंने गाजर, खीरे और टमाटर को राउंड शेप में कट कर ली हूँ। और अब हम गाजर के स्लाइस को इस तरीके से ग्रीन चटनी के ऊपर अच्छे से फैला के हम लगा देंगे, जिससे बहुत ही अच्छा ग्रीन कलर आएगा। आप चाहे तो ग्रीन कैप्सिकम का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम एक दूसरे लेयर में फिर से ग्रीन कलर के लिए इसे ग्रीन चटनी लगा करके अच्छे से फैला लेंगे। ग्रीन चटनी वाले स्लाइस को खीरे के ऊपर रखेंगे। आप चाहे तो खीरे के ऊपर सॉल्ट डाल के उसकी सीजनिंग भी कर सकते हैं। और अब हम ब्रेड के दूसरे साइड पे थोड़ा सा घी या बटर लगा लेंगे। यहाँ मैंने बटर लगाकर इसे अच्छे से फैला लिया है। और अब हम इसके ऊपर चीज़ डालेंगे। यहाँ मैंने प्रोसेस चीज़ का यूज़ किया है, आप चाहे तो चीज़ स्लाइस या अपने पसंद का मोज़रेला चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। चीज़ को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे और इसे ब्रेड के ऊपर अच्छी तरीके से फैला लेंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने चीज़ को अच्छे से फैला लिया। आप अपने पसंद के अनुसार और ज़्यादा चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम चीज़ के ऊपर गाजर या स्लाइस में कटे हुए कैरेट डालेंगे। यहाँ मैंने कैरेट और टमाटर दोनों का यूज़ किया। आप चाहे तो अपने पसंद के अनुसार सिर्फ गाजर या सिर्फ टमाटर से भी इस सैंडविच को बना सकते हैं। और आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने अच्छे से टमाटर और गाजर को चीज़ के ऊपर अच्छे से फैला लिया है, जिससे ये बाहर की तरफ निकलेंगे नहीं। और अब हम टमाटर को सीजनिंग करेंगे। यहाँ मैंने वाइट सॉल्ट से इसके ऊपर अच्छे से स्प्रिंकल कर दिया है। और अब हम इसमें तीखे के लिए हल्का सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, जिससे इसका फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप चाहे तो चिल्ली फ्लेक्स का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम बचे हुए ब्रेड के स्लाइस के ऊपर टमाटर केचप लगाएंगे।
एक चम्मच टमाटो सॉस डाल करके हम इसे अच्छे से फैला लेंगे। और अब हम इसके फ्लेवर और चटपटा बनाने के लिए हम इसमें आधा चम्मच शेजवान सॉस डालेंगे। आप चाहे तो सिर्फ शेजवान सॉस से भी इस सैंडविच को बना सकते हैं और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इस पर केचप का यूज़ करें, जिससे बच्चे ईज़िली खा पाएंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने शेजवान सॉस और टमाटर केचप को अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब हम इसे टमाटर के ऊपर अच्छे से डाल के प्रेस कर लेंगे, जिससे सैंडविच हमारा अच्छे से चिपक जाएगा। और यहाँ मैंने एक पैन गरम होने के लिए रख दिया था। पैन हमारा गरम हो गया है और अब हम इसके ऊपर बटर लगा लेंगे और हमारा सैंडविच बटर के ऊपर रखेंगे, जिससे सैंडविच हमारा एक तरफ से बहुत अच्छी तरीके से सिक जाएगा और इसमें बहुत ही बढ़िया सुनहरा या गोल्डन कलर आएगा। और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, जिससे सैंडविच हमारे एकदम क्रिस्पी और करारा बनेंगे। और अब हम ऊपर की तरफ भी अच्छे से बटर लगा लेंगे, जिससे इसे पलटेंगे तो दूसरी तरफ भी ब्रेड हमारा अच्छा सा क्रिस्पी और करारा हमारा सैंडविच बनके तैयार होगा। और अब हम इसे पलट देंगे। पलट कर हम इसे दूसरी तरफ से भी अच्छे से मीडियम फ्लेम पे 1 से 2 मिनट के लिए सेक लेंगे। इस तरीके के सैंडविच आप इवनिंग या मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के लिए बना सकते हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है और इसे बनाना उससे भी ज़्यादा आसान होता है। आप इसे इस तरीके से बना करके बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। और आप देख सकते हैं मिनटों में बिल्कुल हेल्दी और टेस्टी तिरंगा कलर का सैंडविच बनके हमारा तैयार हो गया है। और चलिए अब हम इसे कट कर लेते हैं। यहाँ मैंने इसे नाइफ से अच्छे से कट कर लिया है और अब हम इसे निकाल के देखेंगे। और ये देखिए, सैंडविच हमारा अच्छे से पक गया है और ये बहुत अच्छे तरीके से कट भी गया है। लेकिन हम इसे दूसरे तरफ से भी अच्छे से काट लेंगे, जिससे इसका परफेक्ट स्लाइस बनके तैयार हो जाएगा। और ये देखिए, हमारा सैंडविच सर्व करने के लिए बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हुआ है। आप इसे अपने पसंद या अपने तरीके से सर्व कर सकते हैं। और ये देखिए, यहाँ मैंने इसे इस तरीके से सर्व किया है, जो देखने में भी बहुत अच्छा और कलरफुल लग रहा है। और आप इसे जिस भी एंगल से देखेंगे सैंडविच हमारा बिल्कुल परफेक्ट और कलरफुल दिखेगा। और ये बिल्कुल तिरंगे का कलर के बनके तैयार हो गया है। और चलिए हम एक और नाश्ता बना लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने सेम पैन में ही सर्कल या राउंड शेप में ब्रेड को कट कर लिया था। और अब हम ब्रेड के स्लाइस को पैन में रखेंगे, गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और अब हम ब्रेड के ऊपर बटर लगाएंगे। यहाँ मैंने बटर का यूज़ किया है, आप चाहे तो स्प्रेड चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम बटर के ऊपर ऑरिगेनो डालेंगे। ऑरिगेनो को हम अच्छे से इस पे स्प्रेड करते हुए डालेंगे, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब हम इसके ऊपर और अब हम इसके ऊपर ग्रेट करके चीज़ डालेंगे। यहाँ मैंने प्रोसेस चीज़ का यूज़ किया, आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ मैंने चीज़ को अच्छे से ग्रेट करके ब्रेड के ऊपर डाल दिया है। चीज़ को हम इस तरीके से बीच में कर लेंगे और अब हम इसके ऊपर वाले भाग में टमाटर के छोटे छोटे पीस डालेंगे। यहाँ मैंने टमाटर को बहुत ही छोटे छोटे पीस में अच्छे से कट कर लिया है और आप चाहे तो गाजर भी इस पे डाल सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से टमाटर के पीस से ब्रेड को सजा लेंगे, जिससे हमारा तिरंगे कलर का Mini pizza बिल्कुल परफेक्ट दिखेगा। और अब हम इसके नीचे वाले भाग में कैप्सिकम डालेंगे। यहाँ मैंने कैप्सिकम को छोटे छोटे पीस में अच्छे से कट कर लिया है। आप चाहे तो कैप्सिकम को सौटे भी कर सकते हैं। और कैप्सिकम डालकर हम इसे भी बिल्कुल अच्छे से सजा लेंगे, जिससे देखिए हमारा तिरंगा कलर का Mini pizza बनके तैयार हो जाएगा। और अब हम इसके ऊपर सीजनिंग के लिए थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे और अब हम बीच में थोड़ा सा ऑरिगेनो डालेंगे, जिससे तिरंगा Mini pizza हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। और अब हम इसे ढक करके 1 से 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे, जिससे हमारा Mini pizza पक के तैयार हो जाएगा। और आप देख सकते हैं 2 मिनट हो गया है, पिज़्ज़ा हमारा बिल्कुल रेडी है और चीज़ भी हमारा अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया है। और अब मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ। और ये देखिए हमारा मिनी तिरंगे कलर का पिज़्ज़ा बनके तैयार हो गया है। इस तरीके से बनाकर आप बच्चों के टिफ़िन में दें या बच्चों को घर पे खाने को दें, उन्हें बहुत मज़ा आएगा और ये खुशी-खुशी खा लेंगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और ये देखिए Tiranga sandwich और तिरंगा Mini pizza आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें।